नमस्कार दोस्तों मैं हो संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरी चैनल में आज मैं आपके लिए लिए वेश थाली की रेसिपी हम सभी के साथ कभी न कभी ऐसा सिच्वेशन जरूर बनता है जब बहुत ही सोट नोटिस में या फिर अचानक आए महमान के लिए खाना बनाना हो तो मुझे हम लोगों को समझ मनियाते की कैसे बनाए और क्या क्या बनाए तो मैं इन सारे टिप्स के साथ आज ये वीडियो बना रही हूँ तो प्लीज आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए गा और जब अच्छा लगे यूश्फूल लगे तो लाइक कर दीजिएगा और यदि मेरे चैनल पर फर्स टाइम आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले साथ ही बैल आइकन को आउन कर ले ताकि मेरे सारे नए वीडियो के नोटिफिकेंस सबसे पहले आप तक पहुँच सके तो चलिए बिना देर किये वे सुरू करते है पहले मैंने खीर के लिए चावल ले लिया है आधा कटोर इसको मैं धो के रग दूगी और दूदू बलने के लिए मैंने रग दिया है एक साथ और दूसरे साथ मैंने कूकर में दाल भी रग दिया है हल्दी और नमक के साथ और मैं यहां पर तीसरे गैस पर कड़ाई गरम क इन सब को डालने के बाद वह थोड़ा भूंजा उसके बाद दो बड़े प्याज, दो टमाटर, पांस से छे लसुन की कलिया, थोड़ा सा अद्रक, दो लाल मिर्च और दो हरी मिर्च इन सब चीजों को डालके हम लोग थोड़ा सा भून लेंगे यहां दाल में एक सीटी लग गई है, एक सीटी लगने के बाद हम लोग गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पे और दो से तीन सीटी लगा लेंगे और उसके बाद हम लोग गैस का फ्लेम बंद कर देंगे फिर ये पनीर के मसालों के लिए मैंने यहाँ पर एक चमज काजू और एक चमज बदाम डाल लिया है इसी में और इसके बाद फिर हम लोग इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि ये जो टमाटर और प्याज है वो जल्दी सॉफ्ट हो सके और इसको ढखके हम लोग पकने के लिए छोड़ देंगे एक से दो मिनट के लिए थोड़ा प्याज टमाटर सॉफ्ट हो जाए तो देखें यहाँ पे कुकर में सीटी लग चुका था दो से तीन तो फिर यहां मैंने फ्लेम बंद करके दाल को नीचे उतार लिया ठंडा होने क के लिए और यहां हमारा प्याज और टमाटर भी थोड़ा भून गया है तो अब इसमें हम लोग आधा ग्लाज जा सा पाने डाल लेंगे और इस मिक्सचर को पांच से छे मिनट के लिए पकने के लिए ठोड़ देंगे ढखके ताकि प्याज, काजु, बदाम जो भी तो उसमें पानी डालने के बाद हम लोग अब यहां पे भिंडी मैंने धोके ले लिया है अच्छे साफ करके इसको मैं ऐसे छोटे टुकड़ो में काट लोगे मैं भिंडी के यहां पे सुखी सबजी बना रही हूँ यहां पे दूद में भी उबाल आ गया है खीर के लिए तो दूद को उबलने के बाद थोड़ा से इसको गाढ़ा कर लें पांच मिनट तक उबाल के उसके बाद चावल जो धोके रखा था हम लोगों ने अल्रेडी उसको डाल देंगे खीर के लिए हमेशा चावल पहले से धोके रखे तो उससे खीर बहुत सॉफ्ट बनता और व फिर मैं उसी कड़ाई को साफ करके ले लिए हूँ अब यहाँ पर मैंने भिंडी बना लूँगी तो भिंडी के लिए यहाँ पर मैंने तीन से चार चमद जैसा तेल डाला मैं सरसो तेल यूच करती हूँ आप इसके जगह कोई भी तेल यूच कर सकते हैं उसमें आदा फोड़ा सा मिक्स कर लेंगे उसके बाद इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और भिंडी को हम लोगों को अभी धक के नहीं पकाना है तुरण धक देने से भिंडी बहुत तो चिपचिपी बनती है फ्रेश नहीं बनेगी तो इसलिए हम लोग अभी भिंडी क नहीं ठकेंगे अभी खुले में ही इसको हम लोग 5 मिनट तक ऐसे फ्राइ कर लेंगे और बीच बीच में खीर को भी चलाना जरूरी है उसको छोड़ ना दे नहीं तो नीचे से जल जाएगा इसमें मैं ड्राइफरूट्स काटके डाल दूंगी जैसे काजू, बदाम, खिस जो टमाटर मैंने दाल के तड़के के लिए भी काट लिया एक साथ तो इन सब बातों का ध्यान रखे कि जब आप खाना बना लें तो बीच बीच में दूसरे रेसीपी का तयारी भी करते जाएं तो भिंडी में मैंने यहां पे हल्दी मिर्ची और जो धनिया और जीरा बिंडी में धनिया दर का बिंडी मिर्म जाएं दियाओं आधा चोटा चैला झागे भी करेखाया यहां दाना का लिधे श porte आज़का कि तो एक prophecy एक तड़के का हम दान radial टार का खुत्त कर लें तो कंब temos जीरा यहां राल माटर का यहां कु को छीर भी मिर्च और कड़ी पत्ता लासुन प्याज और टमाटर कटा हुआ और आप हिंग भी डाल सकते हैं मैं यहां पे हिंग मिस्ट कर गई थी तो इन सब चीजों को डाल के और अच्छे से इसको भून ले और टमाटर को गलने तक इसको पका ले तो दो से तीर मिर्च का टाइम लग यह ऑप्सिनल है और मसाला जब तक फ्राई हो रहा है दाल के तड़का के लिए तब तक हम लोग जो यह पनीर के मसाला को ठंडा करके रखे हैं उसको एक मिक्स के जार में डाल के और इसका स्मूध सा पेस्ट तयार कर लेंगे यहां देखिए यह बिलकुल अच्छे से फ्र करते हैं तो यहां पर मैं पानी नहीं डाल रही हूं तो थोड़ा साहरा धन्या डाल के इसको मिक्स कर लेंगे आप चाहें तो इस स्टेज पर थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल सकते हैं बट गरम मसाला हर रेसीपी में डालने से थोड़ा सा खाना वह हो जाता है तो मैं यहां 2 तेजपत्त और यहाँ पे गैस का फ्लेम लो करके यहाँ पे लाल कास्मेरी लाल अर थोड़ासा हल्दी इन दोनों को डाल के थोड़ासा मिक्स कर लेंगे और जो हमसा पास्ट रखा था मिसाली का वो ऐड़ करके और इन सारे चीजों को पकने के लिए छोड़ देंगे, मिक्स करके अब इसमें सूखे मसाले भी डाल लेते हैं तो सूखे मसाले में धनिया पावडर, जीरा पावडर, लाल मिर्च पावडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक यह सारे चीजों को डालके और मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके हम लोग इसको ढख के पका लेंगे 2-3 मिनट के लिए क्योंकि यह गीला मसाला होता है तो वो बहुत छीटा पड़ता है इस वज़े से भी ढख दे और ढखने से जल्दी वो पक भी जाएगा जब तक वो मसाला तेयार हो रहा तब तक हम लोग यहां राइता बना लेते हैं तो मैं यहां खीरे का राइता बना रही हूँ तो खीरा को मैंने यहां पे कद्दू कस कर लिया है ग्रेट कर लिया है खीरे को और उसको उसमें डाल देंगे उसमें चाट मसाला आधा छोटा चम्मच जैसा काली मेर्च अपन्意 टेस्ट के अकॉर्डिंग और नमक और यहाँ पे इदी बच्यों के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप लाल मेर्च पाॉडे भी ऐट कर सकते हैं हरी मेर्च भी ऐट कर सकते हैं धनियापत्ता भी आट कर सकते हैं तो इन सारे चीजों को मिक्स करके यहां हमारा खिरे का रायता भी तेयार है, यहां आपके गयर लेक्ष्ट लेटा है अपर नमक हमेश width में बाद में में बहुत से एक इन उस से एक भड़ के तूंदर गी करने तक कुंब पान के बानी लिए और दो चम जीमक जाब ज्येरा जाओ में छावल के पाद ङेड़ के जनी कमड़ कर देनकी हाओ सोती है जीक या फीड इर आंप में लिएनल पादर सुए फैस नहीं पानी की एक ग्लास चावल लिए तो दो ग्लास पानी तो कुकर के सीटी में बंद कर देती हूं और यहां देखिए पनीर का जो मसाला वो भी बिल्कुल तैयार है तो इस स्टेज पे हम लोग सारा पनीर एट कर लेंगे चावल में में एक सीटी लिएटी में के बांगे के पादगा है यहां अधा कबजे साल ने के लिए च्रेकर के देखिए लुगा पका हुआ है तो इसको 3-5 मिनिट तक आप पका ले पनीर के साथ ताकि पनीर में मसाले और नमक चले जाए जब तक पनीर की सबजी तयार हो रही है जब तक मैं यहां पर आटा लगा लेती हूं पोड़ी के लिए तो आटा में मैंने अल्रेडी नमक और तेल डाल लिया था मोय रोटी से ज़्यादा थोड़ा टाइट रहे है पोड़ी का डो तो यहां पर थोड़ा से एक बार और मसल लेंगे और फिर छोटे-छोटे लोई तोड़के और फिर उसका हम लोग पोड़ी बेल लेंगे तो पनीर का सबजी मेरा तयार हो गया था उसको उतार के मैं गरम मसाला और कसूरी मेथी धनिया पत्ता के साथ मैंने उसको उतार के रख लिया है ठेंडा होने के लिए और चावल में भी सीटी लग गया था तो मैंने चावल भी उतार लिया है तो चावल और सबजी तयार है सबसे लास्ट में मैं यहाँ पोड़ी बना रही हूँ तो पोड़ी को बहुत जादा मोटा या बहुत जादा पतला नहीं बेले पतला बेलने से पोड़ी फट जाएगा फुलेगा नहीं और मोटा बेलने से पोड़ी सॉफ्ट नहीं बनेगा तो इन सब बातों का ध्यान रखे, पूड़ी बेल लीजिए, और पूड़ी तलने के लिए तेल का गरम होना बहुत ज़रूरी है, कम तेल में पूड़ी कभी भी निफूलेगा, तो कोशिस करें के तेल को अच्छा गरम कर ले, और यहां मैं सारा पूड़ी तल लेती हूं उस काउल में, उसके बाद मैं दाल निकाल रही हूं, बहुत ही टेस्टी खाना बनाया है और बहुत ही जटपट और बहुत ही यूनिक मेथड़ से, आप टाइम को कैसे मैनेज करें, मैंने बताया है कि एक सबजी जब तक बन रही है, तब तक आप दूसरे सबजी की तयारी कर या फिर तड़के की तयारी कर लें, आटा लगा लें, तो ऐसा आप करोगे तो आपको बहुत ही कम टाइम में बहुत सारा खाना बना पाओगे, तो यह बहुत जरूरी होती है कि आप टाइम को देखते वे काम करें, और जहां जिसकी जुरूरत है, जो पहले करने की आपके, और ऐसे निकाल लिया, ताकि देखने में भी अच्छा लगे, और खाने में भी अच्छा बना ही है, जीरा राइस मैंने बनाए, इसलिए सिर्फ जीरा डाला था मैंने, यहां हमारी फुली फुली दो पोड़ियां, और थोड़े से सलाथ में रखोंगे, और